Hello students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको क्लास 12 सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो हमारा चैप्टर चल रहा है accountingforsharecapital, उसका सोल्यूशन कराने जा रहा हूँ क्वेश्चन नंबर 12 का from the book of T S grewal। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन की स्टेटमेंट को। Bharat limited was incorporated with capital of rupees 2 lakh divided into shares of 10 each. ठीक है जी, 2000 shares were offered for subscription and out of these 18 shares are applied for and allotted. तो स्टूडेंट्स, पह-, सबसे पहले हम फर्स्ट लाइन में ही बड़ा कुछ, पहले सेंटेंस में ही बड़ा कुछ मिल गया। यहाँ मैं लिख रहा हूँ ट्वेल्थ क्वेश्चन। तो यहाँ है एक तरह की इनकॉर्पोरेटेड विद कैपिटल का मतलब ये तो ऑथोराइज्ड कैपिटल आ गई। ऑथोराइज्ड कैपिटल वो हमें कितने की बता रहा है, रुपीज़ 2 लाख रुपए की, रुपीज़ 2 लाख रुपए की at the rate of rupees 10 each. ठीक है, तो नंबर ऑफ शेयर्स कितने आ गए, नंबर ऑफ शेयर्स आएँगे आपके 2 लाख डिवाइडेड बाय 10, इसको कर दो तो 20,000 आ गया। अब उसमें से उन्होंने क्या बताया है कि 2000 shares were offered for subscription, तो इशूड कितने किए हैं आपने, number of shares, number of shares issued कितने हुए हैं, 2000। ठीक है जी, कितने शेयर्स इशूड हो गए हैं, अ, 2000। तो 2000 at the rate of rupees 10, तो 20,000 की ऑथोराइज्ड, अ, इशूड कैपिटल हो गई है। और उसके बाद सब्सक्राइब्ड कितने करे हैं, क्योंकि उसके बाद अगले सेंटेंस में उसने बताया ना साथ में ही कि 1800 वर अप्लाइड एंड अलॉटेड, तो 1800 ही सब्सक्राइब्ड हुआ ना। फिर subscribed number of shares, number of shares कितने आ जाएँगे, 1800 at the rate of rupees 10, that is 18,000। ठीक है बच्चे, समझ लग गया आपको क्वेश्चन। चलिए ये सेंटेंस दो सेंटेंस में, मतलब पहले सेंटेंस में या दो क्वेश्चन के दो लाइंस में ये लिखा हुआ था। चलिए अब हम आगे बात करते हैं। Rupees 3 per application including premium rupees 1 and was payable on application, rupees 4 per share including rupee 1 premium on allotment, rupees 2 पर ऑन <clears throat> पर share on first call and rupees 3 on first and, uh, rupee third on per share on final call. तो ये ब्रेकअप हम बनाते हैं। यहाँ बनेगा हमारा एप्लीकेशन बनेगा कितने का बता रहा है वो, 3 का, तो 2 जमा 1 का आ गया। कितने का आ गया बेटे, 2 जमा 1 का आ गया। ओके जी, उसके बाद क्या करना है हमें, अलॉटमेंट कितने का है, 4 का, अलॉटमेंट है 3 जमा 1 का आ गया। फर्स्ट कॉल कितने का है, फर्स्ट कॉल 2 रुपये का, ठीक है, और सेकंड एंड फाइनल कॉल कितने का है, अगेन 3 का। तो ये पैसा कैपिटल का और ये पैसा प्रीमियम का, ये 2 रुपये और ये 3 तो 2 5 5 10 रुपये यहाँ आ जाएगा। और सारा कुछ मल्टीप्लाई किससे होगा, 1800 से। ठीक है जी, तो उसमें आगे उसमें क्या बोला है, give necessary journal entries, journal entries करनी है और share <clears throat> show share capital in balance sheet. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। ये मैंने बैलेंस शीट का फॉर्मेट बना लिया है और ये नीचे नोट्स टू अकाउंट का, और सबसे पहले हमें करना पड़ेगा इसकी जर्नल एंट्रीज को पास करना पड़ेगा। ठीक है जी, तो चलो ये जर्नल एंट्रीज की शुरुआत करते हैं यहाँ पे क्वेश्चन ट्वेल्थ को कंटिन्यू करते हुए। यहाँ लिख लीजिए जर्नल, डेट तो है नहीं है, serial number, particulars ledger folio, debit credit rupees, तो यहाँ आएगा bank account debited to share application. तो अब यहाँ पे आएगा अठारह सौ इंटू तीन करके फिफ्टी फोर हंड्रेड यहाँ पे एप्लीकेशन अकाउंट। तो ये आ जाएगा being, being application money received. Okay, second क्या है, share application account debited to share capital account and to security premium account. ये आ गया being application money transferred to capital and premium account. ये आ गया 54, और कैपिटल में कितने जाने हैं, अठारह दूना छत्तीस, तो ये छत्तीस सौ यहाँ चले गए और अठारह एक अठारह सौ यहीं आ गया। ठीक है जी। और थर्ड एंट्री क्या है, थर्ड एंट्री में क्या करना है आपको, share allotment account debited to share capital to security premium reserve, यहाँ भी रिजर्व लिख लो, रिजर्व अकाउंट। तो यहाँ पे कितने पैसे आए हैं हमारे पास, चार रुपये आए हैं। हाँ जी, ये देखिए चार रुपये थे, तीन रुपये कैपिटल में और एक रुपया प्रीमियम का। ठीक है, तो यहाँ आ जाएगा अठारह इंटू तीन फिफ्टी फोर, और ये अठारह इंटू चार अठारह सौ बहत्तर सौ, और ये अठारह सौ आ गया। ठीक है बेटे, समझ आ गया आपको। चलिए यहाँ पे हम लिखेंगे being allotment money becomes due. उसके बाद फोर्थ यहाँ आ जाएगा bank account debited to share allotment account, यह बहत्तर सौ आ गया, being allotment money received. Okay जी, उसके बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, फिफ्थ एंट्री में फर्स्ट कॉल कितने रुपए की है, दो रुपए की, तो यहाँ आएगा share first call account debited to share capital, तो यहाँ पे आ जाएगा अठारह सौ इंटू दो करके, तो छत्तीस सौ की तो ये आ जाएगी फर्स्ट कॉल ड्यू हो गई। ठीक है, being first call becomes due. उसके बाद सिक्स एंट्री क्या आएगी, bank account debited to share first call account, again छत्तीस सौ रुपया, ये छत्तीस सौ रुपया, ये आ जाएगा being first call money received. उसके बाद सेवन्थ में क्या आएगा, सेवन्थ एंट्री में share second and final call account कितने का है, तीन रुपये का, अठारह सौ इंटू तीन करके ये आ जाएगा फिफ्टी फोर हंड्रेड का, to share capital account being second and final call becomes due. ये क्या आ गया, ठीक है जी। अब ये एक ही एंट्री रहती है, वो मैं आपको यहाँ ऐसे ही कर देता हूँ। ये अब एट्थ एंट्री कैसे लिखेंगे, एट्थ एंट्री यहाँ आ जाएगा बैंक अकाउंट डेबिटेड, ठीक है जी, बैंक अकाउंट डेबिट, इसी की कंटिन्यूटी में सेवन्थ है ना ये, ये उसमें bank account debit to share second and final call, तो ये फिफ्टी फोर हंड्रेड रुपया यहाँ आ जाएगा, being second and final call money received. ठीक है बेटे, समझ लग गया आपको। चलिए अब हमें क्या बनाना है, उसने क्या कहा है, <coughs> show share capital in the balance sheet. तो मैं यहाँ एक ज़रा क्रॉस चेक कर रहा हूँ, यहाँ देखिए कैपिटल का पैसा हमारे पास कितना बचे, <coughs> कैपिटल का पैसा ये छत्तीस सौ है, ये चुरंजा सौ, फिफ्टी फोर हंड्रेड, ठीक है जी, ये अगेन छत्तीस सौ, ये फिफ्टी फोर, इसको मैं ऐड करके देखो ज़रा कितना बन रहा है। तो ये पहला छत्तीस सौ हमारा जो एप्लीकेशन के वक्त था, छत्तीस सौ जमा फिफ्टी फोर हंड्रेड जमा thirty six hundred plus fifty four hundred, ठीक है जी, अठारह हज़ार। तो ये हमारा क्या बन गया, अठारह हज़ार का बन गया। तो इतना ही नीचे हमने बैलेंस गिवन है। तो चलिए अब हम बैलेंस शीट बनाते हैं। ये हमारा आएगा बैलेंस शीट। बैलेंस शीट में शो sharecapital करना, पूरी बैलेंस शीट नहीं बनानी ना हमें। तो ये आ जाएगा बैलेंस शीट एक्सट्रैक्ट, ठीक है जी। ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स, ये आ जाएगा नोट नंबर, ये आ जाएगा अमाउंट रुपीज, ये आएगा पहले equities and liabilities, share holders fund, उसके बाद sharecapital नंबर वन, ठीक है जी। यहाँ आ जाएगा नोट्स टू accounts, ठीक है जी। पहले क्या आएगा, sharecapital, ठीक है जी। तो यहाँ क्या आएगा, ऑथोराइज्ड कैपिटल। तो ऑथोराइज्ड कैपिटल हमारे पास कितनी है, बीस हज़ार equity shares at the rate of rupees ten, तो ये दो लाख बन गया। ये इसको ऐसे ही शो करना है। उसके बाद हमारा क्या है, इशूड कैपिटल। इशूड कैपिटल क्या आ गया, <clears throat> दो हज़ार equity shares at the rate of rupees ten, बीस हज़ार आ गया, ठीक है जी। और ये अंडर सब्सक्रिप्शन रहा हमारा अठारह सौ, तो ये आएगा सब्सक्राइब्ड कैपिटल, ये आ जाएगा अठारह सौ, ये फुली पेड में जाएगा क्योंकि ये फुली पेड ही है। अठारह सौ at the rate equity shares at the rate of rupees ten, ये आ गया अठारह हज़ार, ये क्या आ गया अठारह हज़ार, और यही फिगर हमारी ऊपर यहाँ चली जाएगी अठारह हज़ार की, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके जी, तो ये रहा हमारा क्वेश्चन। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन तो कंप्लीट होता है। मैं वीडियो भी यहीं कंक्लूड कर रहा हूँ। आई होप कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके क्वेश्चंस देखते रहिए और वीडियोस देखते रहिए और अपना कोर्स पूरा कर लीजिए। ओके जी, डन।